नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग प्रश्नावली 9.1 क्लास 10 यूपी बोर्ड की सवाल नंबर सातवां हल करेंगे। दोस्तों सवाल में बोला है कि भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः 45 अंश और 60 अंश है, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। दोस्तों पहले हम लोग इसका फिगर समझेंगे, फिगर कैसे बनाना है। सवाल में बोला है कि भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन, यानी कि कोई भवन है जिसकी ऊंचाई कितने है, बस 20 मीटर है, यानी कि ये भवन मान लेते हैं हम, ये भूमि से कितना ऊंचा है, 20 मीटर ऊंचा है, इसकी ऊंचाई 20 मीटर हो गई, ये भवन है। अब बोला है कि भवन के शिखर पर, यानी कि शिखर मतलब जो उसके ऊपर टॉप पर लगी एक संचार मीनार के तल और, यानी कि इसके ऊपर एक मीनार लगा हुआ है, मान लेते हैं यह मीनार हमारा है। तो बोला है कि शिखर के यानी कि मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः, यानी कि ये मीनार है तो इसका शिखर ये हो गया और इसका तल ये हो गया। अब बोला है कि इसका जो उन्नयन कोण है कितना है, 45 अंश और 60 अंश है, यानी कि ध्यान दीजिएगा, मान लेते हैं कहीं किसी बिंदु पर इसका कोण कितना बन रहा है, ध्यान दीजिएगा, मीनार के तल और शिखर का, तो पहले तल बोला है, तल मतलब यहाँ से लेकर इसका तल पर कितना बन रहा है, 45 अंश, और क्या बोला है, शिखर, यानी कि मीनार का शिखर ये है, तो इसके शिखर पर कितना बन रहा है, 60 अंश। इस प्रकार से हम लोग इसका डायग्राम बनाएंगे दोस्तों। यहाँ कितना बन रहा है, यहाँ कितना बन रहा है, यहाँ पे 60 अंश बन रहा है। अब क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पूछा है कि मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, यानी कि ये जो मीनार है इसकी ऊंचाई कितना है, इसकी ऊंचाई सिर्फ इतना है, क्योंकि 20 मीटर नीचे भवन है, मीनार सिर्फ ऊपर है, यानी कि भवन की छत पर लगा हुआ है। इस प्रकार से मान लेते हैं कि इसकी जो ऊंचाई है कितनी है, ये एच हम लोग मान लेते हैं, यानी कि एच मीटर होगा। अब ध्यान दीजिएगा, इसका नाम रखते हैं हम लोग ए, इसको रख लेते हैं बी, सी, डी। अब दोस्तों हम लोग क्या पता है, ऊंचाई पता करना है, यानी कि एक्स का यानी कि एच का मान निकालना है। अब क्या करेंगे, लिखेंगे। अब दोस्तों हम लोग करेंगे क्या कि चलते हैं पहले आ, सी बी डी में, यानी कि त्रिभुज सी बी डी में।
अब ध्यान दीजिएगा, त्रिभुज अगर सी बी डी में चलेंगे तो हम लोग क्या पता है, हम लोग को मतलब कि एक तरफ से देखिए तो एक समकोण त्रिभुज है जिसका हम लोग को लंब पता है और आधार पता नहीं है। तो मान लेते हैं कि आधार हम लोग का एक्स है, यानी कि मान लीजिए आधार एक्स है। अब क्या करेंगे, लंब बटे आधार, यानी लंब कितना है, लंब है बी सी बटे आधार कितना है बी डी, बराबर क्या होता है टेन थीटा, यानी कि लंब बटे आधार क्या बोलते हैं, टेन थीटा बोलते हैं। लंब कितना हो गया, लंब बीस हो गया, आधार कितना हो गया एक्स मान लिए हम लोग, बराबर टेन पैंतालीस अंश कितना होगा, टेन पैंतालीस अंश, क्योंकि इतना कितना कोण है पैंतालीस अंश है। बीस बटे एक्स बराबर टेन पैंतालीस अंश का मान होता है वन, यानी कि ध्यान दीजिएगा इसके बटे एक मानेंगे तो इसका गुणा इधर इसका इधर, यानी कितना होगा एक्स का मान हो जाएगा बीस मीटर। इस प्रकार से हम लोग का आधार निकल गया है। अब करेंगे दोस्तों हम लोग लिखेंगे, अब दोस्तों हम लोग लिखेंगे कि त्रिभुज ए बी डी में, ए बी डी में ध्यान दीजिएगा ये पूरा हम लोग का लंब हो जाएगा, ये पूरा आधार हो जाएगा, यानी कितना होगा लंब बटे आधार, यानी कितना होगा लंब होगा ए बी बाई आधार कितना होगा बी डी बराबर टेन थीटा, क्योंकि लंब बटे आधार क्या बोलते हैं टेन थीटा बोलते हैं। अब ध्यान दीजिएगा लंब कितना है, लंब तो ये पूरा है, यानी कि एच प्लस बीस, एच प्लस बीस, आधार कितना होगा, आधार एक्स है, अब एक्स का मान हम लोग पता कर चुके हैं, यानी कितना है बीस, हम लोग यहाँ पे बीस रख लेंगे, बराबर टेन साठ अंश, क्योंकि ये पूरा कोण कितना है साठ अंश बन रहा था। अब क्या करेंगे हम लोग, एच प्लस बीस बटे बीस बराबर टेन साठ अंश का मान होता है अंडर रूट में थ्री। अब क्या करेंगे हम लोग, यहाँ से निकालेंगे मान एच का निकालना है, तो क्या होगा एच प्लस बीस बराबर बीस अंडर रूट में थ्री। ऐसा क्यों, क्यों क्योंकि जो बीस है क्या मैं इस साइड भाग में है, इस साइड जाएगा तो गुणा करेगा, यानी कि गुणा कर लिया। अब क्या करना है दोस्तों हम लोग को एच का मान निकालना है, तो क्या होगा एच बराबर बीस अंडर रूट थ्री, ये प्लस में है, अगर इसको इस साइड लाएंगे तो माइनस में जाएगा, यानी कि माइनस में हो गया। अब कितना होगा ध्यान दीजिएगा, दोनों में क्या है बीस का कॉमन है, यानी कि अगर बीस कॉमन लेंगे तो कितना बचेगा, यहाँ बचेगा अंडर रूट थ्री माइनस कितना बचेगा वन बचता है दोस्तों। अगर यहाँ पे बीस निकल भी जाएगा तो इंटू वन छुपा होता है, इससे क्या हो गया वन बच गया। दोस्तों किताब में हम लोग का इतना ही आंसर दिया है, ये भी हम लोग का आंसर हो सकता है, लेकिन अगर इसको हम एग्जैक्ट मान निकालें तब क्या होगा कि बीस, हम लोग जानते हैं कि अंडर रूट में थ्री का मान होता है एक दशमलव सात तीन दो माइनस एक, यानी कि बीस, और अगर एक दशमलव सात तीन दो में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा, जीरो दशमलव सात तीन दो। अब क्या करेंगे, बीस गुणे जीरो दशमलव सात तीन दो, अगर इसका गुणा करा देंगे जितना हो आएगा वो भी हम लोग का आंसर हो जाएगा, यानी कि कितना होगा, दो दूना चार, दो तीन छः, दो सत्ते चौदह और एक जीरो, यानी कि तीन अंक बाद दशमलव कितना होगा, कुल मिलाकर हो जाएगा चौदह दशमलव चौंसठ मीटर। ये हम लोग का मीनार की ऊंचाई हो जाएगा दोस्तों। इस प्रकार से हम लोग का सवाल नंबर सातवां हो गया। अब करेंगे हम लोग सवाल नंबर आठवां। चलिए चलते हैं सवाल नंबर आठवें में। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सवाल बिल्कुल समझ में आ रही है। दोस्तों अगर समझ में आ रही होगी तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिएगा।